Hello everyone, welcome you all to this class. So आज हम लोग बेसिकली एक टूर करने वाले हैं, तो कि ये टूर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा आप लोगों के लिए। Now you can ask me sir, tour means what? देखो टूर मतलब सारी इंफॉर्मेशन uh, इस यूनिवर्सिटी से रिलेटेड आपको इस पूरे वीडियो में मिल जाएगी। मतलब अगर मैं NALSAR university की बात करूँ तो आपको सारा कुछ अंडर वन वीडियो मिल जाएगा। जो कि हम जिस कॉलेज के बारे में बात कर रहे हैं वो कॉलेज बेसिकली है NALSAR university of law, जो कि हैदराबाद में है। अब आप देखो इस पिलर के नीचे क्या लिखा है, इट्स कॉल्ड जस्टिस सिटी। ये जस्टिस सिटी कहलाता है, ठीक है। तो एक प्रेस्टीजियस कॉलेज है, स्टूडेंट का सपना होता है, मैंने मेरे कई सारे स्टूडेंट्स का सपना होता है कि आ, मुझे इस कॉलेज में जाना है, तो सारी की सारी इंफॉर्मेशन जो है आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। हम लोग थोड़ा इसका बैकग्राउंड जानते हैं, बिकॉज आपको बैकग्राउंड भी पता होना चाहिए कि कब खुला है, क्या है, क्या बैकग्राउंड है, क्या है नहीं है, तो उसके बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं। देखो बेसिकली ये एक national academy of legal studies and research, जिसको हम NALSAR कहते हैं, ये स्टैब्लिश हुआ था 1998 में। ऐसा नहीं है कि ये आज और कल स्टैब्लिश हुआ है, ये काफ़ी पुराना है जो 1998 में स्टैब्लिश हुआ है, ठीक है। अब इसका रिकॉर्ड क्या है, ये आपको हमेशा एक, एक तो ये आपको हमेशा एक बहुत ही, अ, अ, बहुत ही promising, I would say society देता है। It's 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 a new, जो सोसाइटी इनका है वो काफ़ी बढ़िया है। दैट uh, इज पूरा का पूरा legal culture, ethical legal culture आपको मिलता है यहाँ से, which protects and promotes the rule of law, जो कि हमेशा प्रमोट करता है rule of law. The social justice agenda is no laughing matter, but the university believes that the cause of building a rule of law society is to continuous enterprises. देखो आपको भी पता है कि अगर आप किसी भी रूल ऑफ लॉ को बनाते हैं तो आप एक सोसाइटी को हेल्प कर रहे हैं, तो ये इसका पूरा का पूरा जो यूनिवर्सिटी का जो बैकग्राउंड है वो पूरा का पूरा उसी पे डिपेंडेंट है। दूसरी बात, NALSAR is counted among is the top schools, law school of the country. तो इस चीज पे भी ध्यान दीजिएगा कि ये एक टॉप लॉ स्कूल्स है कंट्री का, इस पे भी ध्यान देंगे हम, हम लोग, ठीक है। अब तो इसका कुछ बैकग्राउंड रहा, अब हम लोग आगे डिस्कस करेंगे कि सर आगे क्या क्या पॉसिबल है। तो देखो आगे हम लोग डिस्कस करेंगे NALSAR के हॉस्टल लाइफ के बारे में कि सर हॉस्टल कैसा है। तो देखो ये मैंने कुछ पिक उठाए हैं यहाँ पे, देखो हॉस्टल लाइफ जैसे, जैसे एक नॉर्मल हॉस्टल होता है, यहाँ का हॉस्टल है, हाइजीन का पूरा ध्यान रखा हुआ है। वैसे तो आ, अगर मैं बोलूँगा तो देखो हाइजीन का बिल्कुल डस्टबिन वगैरह पूरा ध्यान रखा हुआ है इन, इन्होंने। प्लस आ, मेरे लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग था, मैं भी जिस कॉलेज से आता हूँ वहाँ पे जिम था, तो यहाँ पे भी जिम है। देखो ये आ, अब आ, इसको बेसिकली हम बाइसेप्स बनाते हैं इससे, तो ये भी है, डंबल्स भी आपको मिल जाएंगे, प्लस और भी आ, बहुत सारे इक्विपमेंट कॉलेजेस में जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है आई वुड से वो रहता ही रहता है। दूसरी बात, एक अच्छा बिल्डिंग है, फुल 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 फर्निश, ऐसा नहीं बहुत पुराना सा बिल्डिंग है, सब नए नए चीज़ें, मतलब पूरा का पूरा मेंटेनेंस वाइज देखो जो बहुत सही चल रहा है।
एक टेबल लैम्प मिल जाता है, टेबल मिल जाता है पढ़ने के लिए, जो कि इतना मिनिमम रिक्वायरमेंट है बच्चों के लिए, अगर वो पढ़ने वाले बच्चे हैं तब। देखो और हॉस्टल लाइफ कैसी होती है I would say कि तुमको भी पता ही होगा, बट uh, यहाँ एक एक अच्छा सिनेरियो है, ठीक है, NALSAR का हॉस्टल अगर मैं देखूँ तो। लाइब्रेरी थोड़ा सा आप देखो, लाइब्रेरी भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा है इनका। लाइब्रेरी में देखो चारों तरफ किताब मिल जाएंगे आपको, एक बहुत बड़ा वेल इक्विप्ड लाइब्रेरी है जहाँ पे बहुत सारी बुक्स अवेलेबल हैं। तो अब मैंने थोड़ा सा आपको सब कुछ दिखाने की कोशिश करी है ताकि आपको ये पता चल जाए कि हाँ सर लाइब्रेरी भी यहाँ पे है। आप यहाँ पे ये भी मैंने जब रिसर्च किया था तो मुझे पता चला था कि आप बुक वुक भी कैरी कर सकते हो, ठीक है, टाइमली सबमिट कर सकते हो, आप सब कुछ कर सकते हो। लाइब्रेरी भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा सही है, ठीक है। दूसरी बात, एक दो एक तो आपको ये देखना पड़ेगा कि NALSAR कॉलेज का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो काफ़ी बड़ा है, ठीक है। Friendly relations between juniors and seniors, ठीक है। एक तो एक तो आपको फ्रेंडली रिलेशन मिल जाएगा। People here at NALSAR are not just equipped with the books, there is strong sporting culture भी। यहाँ पे आपको एक अच्छा स्पोर्टिंग कल्चर मिल जाता है, ठीक है, एक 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 अच्छा स्पोर्टिंग कल्चर मिलता है। It is imbibed imbibed since the inception of our journey in NALSAR, precisely the reason why we have an excellent infrastructure with further our interest for sports. तो आपका यहाँ पे स्पोर्ट्स, कई लोग देखना लॉ कॉलेज में जाते हैं तो स्पोर्ट्स में भी इंटरेस्ट दिखाते हैं, तो आप यहाँ पे एक तो आ, आ, बहुत ही बहुत ही स्पोर्ट्स को भी बहुत अच्छा प्रमोट किया जाता है। दूसरी बात यह है, people in the campus campus are your only friends, family and social circle. तो एक नया ही इन्वायरमेंट बनता है यार कॉलेज का, अगर तुम लोग मतलब समझते हो तो। अच्छा, अगर मैं क्लासरूम का बोलूँ तो देखो हर जगह अच्छे, मतलब आपको सुनाई दे रहा है कि नहीं वो भी यहाँ पे अवेलेबल है, प्रोजेक्टर भी अवेलेबल है, हर जगह फुल फर्निश्ड है, सब कुछ एकदम बढ़िया है कॉलेज में। बेंचेस देखो मुझे को तो सही नजर आ रहे हैं, टीचर लेक्चर ले रहे हैं, सब कॉन्स्टेंटली एकदम सुन रहे हैं, जैसे तुम लोग इस वीडियो को देख रहे होगे शायद, if if I would say so, ठीक है। उसके बाद देखो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, सर यहाँ पे एडमिशन कैसे होता है और क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। तो मैंने एलिजिबिलिटी तो रखा ही है कि स्टूडेंट हुआ pass ten plus two with at least forty five percent marks भैया होना चाहिए आपका, और reserve category student has a relaxation of पाँच परसेंट, ठीक है। आपको इसके लिए CLAT एग्जाम क्वालिफाई करना चाहिए, जो मैं हमेशा कहता हूँ। Student get selected based on the merit list of the CLAT exam. तो CLAT एग्जाम के मेरिट लिस्ट पे ही सिलेक्शन है पहली बात तो, ठीक है। Student who get selected can apply for the counselling, और आप अगर सेलेक्ट हो जाएंगे तो आप काउंसलिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं, इसमें तो कोई I would not से कि बहुत बड़ी बात है। तो ये कुछ सिलेक्शन क्राइटेरियाज हैं इसके। इसीलिए मैं हमेशा आपको कहता हूं कि अगर आपको इंडिया के टॉप मोस्ट कॉलेज में जाना है तो मिनिमम आपको एक तो ये यार मेंटेन हो जाता है, मतलब 45% वाला तो मैं बोलूंगा मेंटेन हो जाता है, लेकिन यार ये CLAT एग्जाम आपको निकालना चाहिए। देखो एक बात दिमाग में रखो, भीड़ बहुत कम है यहाँ पे, आपको क्राउड नहीं मिलता। सबसे बड़ी बात है।
यहाँ पे आपको क्राउड नहीं मिलता है। तो यार सिलेक्शन लो, बिकॉज ये सब इंडिया के टॉप मोस्ट लॉ कॉलेजेस है। अब मैं बात करता हूँ तीन कोर्सेज के बारे में। मैंने पूरा एजेंडा लिया, बट मैं तीन कोर्सेज में, एक एलएलएम के बारे में बात करूंगा, एक एलएलएम प्लस पीएचडी के बारे में बात करूंगा और एक बीए एलएलबी ऑनर्स के बारे में बात करूंगा। आपको अगर आप बीए एलएलबी ऑनर्स देखना चाहते हैं तो आपका ten plus two forty five percent plus CLAT, जैसे मैंने कहा था, क्वालिफाई होना चाहिए। अगर आप एलएलएम थोड़ा बड़ी डिग्री लेना चाहते हैं तो अब देखो फीस भी 2.42 लाख है अगर आप बीए एलएलबी करना चाहते हैं, फर्स्ट ईयर का फीस है, ठीक है, four point, uh, sorry, two point four two lakh. तो देखो अब आप, अ, ये, ये एग्जाम क्वालिफाई करोगे तो आप इतने बड़े कॉलेज से कर रहे हो तो आपको फीस स्ट्रक्चर भी पता होना चाहिए। मैंने क्या कहा था, हर चीज बताऊंगा आपको इस कॉलेज के बारे में, हर चीज जो रिक्वायर्ड है, जो आप, आपको बेसिकली आना चाहिए, विच इज नीडेड, राइट। अगर मानो कोई बच्चा L L M P H D करता है तो फीस बहुत कम है, वो एल एल एलिजिबिलिटी आपकी एल एल बी है, जो आप यहाँ करेंगे वो यहाँ इसकी एलिजिबिलिटी है। अगर कोई बच्चा एल एल एम करता है तो 1.75 lakh first year, eligibility again L L, L L B है। बट प्रिसाइजली जो मैं इस, इस, इस कंटेंट को जो मैं बना रहा हूं अभी, प्रिसाइजली मैं बी ए एल एल बी को नजर रखते हुए बना रहा हूं, जो कि जिसकी फीस जो है वो 2.42 लाख है फर्स्ट ईयर की, ठीक है। ये बड़ा ध्यान देने वाला बात है, मैं मजाक नहीं कर रहा, this is very important to look over, ठीक है। अब ये मैंने आपको पहले बता रखा है। अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे चांस आता है कि सर प्लेसमेंट कैसा है। देखो कुछ रिकॉर्ड्स तो मैंने, अ, इकट्ठा किया हुआ है, अगर देखोगे तो कुछ रिकॉर्ड्स मैंने इकट्ठा किया हुआ है कि NALSAR का जो प्लेसमेंट रिकॉर्ड है वो 100% है, जो कि मेरे लिए तो बहुत बड़ी बात है। मतलब एक तो कॉलेज अच्छा, उस पर से सब कुछ बढ़िया, उस पर से प्लेसमेंट भी बढ़िया, मतलब यार एट द लास्ट होना क्या है। देखो एक लॉयर के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या हो सकता है, सर प्लेसमेंट हो जाए, या तो एक मेरा जो प्रैक्टिस है वो बहुत ही अच्छा चले, राइट, या तो मैं सर एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट में जाऊं, जो भी कितने भी आपको पता होगा बड़े-बड़े कंपनीज के जो लॉयर्स होते हैं, या तो मैं वहां जाऊं, तो लॉट्स ऑफ देयर। और कंपनीज देखो जो रिक्रूट कर रही हैं वो टाटा एस ए सी एल है, एच सी एल है, वेदांता है, नेशनल स्टॉक है। तो out of 124 student 78 were participated in, in NALSAR Hyderabad placement. This is very very important, ठीक है। और आपको लीगल, अ, डिपार्टमेंट में भी लोगों को प्लेसमेंट हुआ है, ये मैंने रिकॉर्ड रखा है। तो प्लेसमेंट भी यहाँ का अच्छा है, ऐसा नहीं है कि खराब। अगर आप पढ़ने वाले हो यार तो प्लेसमेंट होगा ही। साथ ही साथ आप ये भी देखो ना कि यहाँ पे कुछ बच्चे ऐसे भी निकलते हैं जो, अ, अ, खुद की प्रैक्टिस भी तो शुरू, शुरू करते हैं, राइट। या उन होता है उनका, उन, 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 उनके, उनके कनेक्शंस अच्छे होते हैं तो वो खुद से प्रैक्टिस भी करते हैं। अब इस ये मैंने कंपोनेंट लिया हुआ है कि आखिरकार NALSAR ने 2021-22 का तो मैंने आपको दिखाया, अब मैं 21 का भी दिखा रहा हूं। कंपनी वाइज इनका क्या-क्या, बेसिकली कहाँ कहाँ लोगों का जॉब लगा है मैंने आपको बताया है। पूरी की पूरी ये डेटा है, आप बहुत अच्छे से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि बहुत वर्सेटाइल प्लेसमेंट ड्राइव है इनका, बहुत वर्सेटाइल। कॉर्पोरेट एंटिटीज में हुआ है, ट्राईलीगल में हुआ है, फिर इन इंडस लॉ में हुआ है, एक्सिस बैंक में हुआ है, खलतान को में हुआ है, पीएसयूज में हुआ है, आईसीआईसीआई बैंक में हुआ है, जे डॉट सागर एसोसिएट्स में हुआ है। तो it's a very versatile guys, बहुत ज्यादा वर्सेटाइल है, ऐसा नहीं है, राइट। और प्रीवियस रिकॉर्ड भी देखेंगे, अकॉर्डिंग टू द 73 स्टूडेंट, 87, देखो 28 were offered PPOs, 14 student accepted on day 0 and 31 student accepted post day 0। तो लोगों ने यहाँ पे अगर आप जाते हो तो ये तो गारंटी मैं खुद ही दे रहा हूँ कि प्लेसमेंट होगा। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं यार, इतने बड़े कॉलेज से वो कर रहे हैं तो उनका कुछ होता है कि हमने खुद से कुछ करना है तो वो प्रैक्टिस भी तो करते हैं। तो ये 2021 का डेटा मैंने लिया था, ठीक है। अब 2021 के बाद मैंने 22 का भी आपको दिखाया है, ठीक है। 22 में भी इनका प्लेसमेंट ड्राइव अच्छा रहा। अब 2 साल का प्लेसमेंट ड्राइव आपको दिखा रहा हूं मैं, राइट। 2 साल का प्लेसमेंट ड्राइव तो मैं आपको दिखा रहा हूं। तो इसमें आपको बहुत सही चीज देखने को मिल रही है, मतलब यू आर गेटिंग एवरीथिंग। आप में देखो, अगर आप इस वीडियो को बहुत कायदे से देखोगे ना तो आपको समझ में आएगा कि आपको फीस बता दी गई, ठीक है, आपको एक छोटा सा टूर करा दिया गया पूरे के पूरे कॉलेज का। ये, ये NALSAR का मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर है जहां पे आप देख रहे हैं बाहर, ये लाइब्रेरी है यहाँ का, ये यहाँ के हॉस्टल हैं, ये यूनिवर्सिटी का कुछ मैंने बैकग्राउंड आपको बताया। और या इसके बाद मैंने सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट आपको बताया कि भैया देखो यहाँ का प्लेसमेंट क्या है। इतना अगर चीज अगर आप कर लेते हो ना, इतनी सारी चीजें अगर आप कर लेते हैं तो बस हो गया sir, that's more than enough. इससे ज्यादा इस कॉलेज में दाखिला लेने के लिए कुछ नहीं रहता है। हाँ, एक चीज मैं आपको फिर बोलूंगा जो बहुत इंपॉर्टेंट है, focus on your CLAT exam. CLAT exam पे फोकस करो बिकॉज यही है जो आपको हर कॉलेज में एंट्री दिलाएगा। This is the main point जो मैं हमेशा अपनी वीडियोस में कहता हूं, जो मैं हमेशा आपको बताता हूं कि इस एग्जाम को एक अच्छे रेपुटेड कॉलेज में जाने के लिए आपको बिल्कुल बिल्कुल CLAT एग्जाम क्वालिफाई करना चाहिए। तो ये कुछ इस छोटा सा वीडियो है, बहुत लंबा नहीं है, बहुत अच्छे से देखो इसे, बहुत कुछ जानने को मिलेगा। अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछो, मैं तुरंत रिप्लाई करूंगा। हो सकता है तुम्हारे कुछ डाउट्स हो जिनको मैंने ना लिया हो, तो मैं यहाँ स्लाइड में कवर ना किया हो, तो मैं बिल्कुल कमेंट सेक्शन में एकदम अवेलेबल हूँ, जो मैं आपको बिल्कुल कराऊंगा। And I hope that this will help you a lot in getting the information about, about uh, NALSAR University of Law Hyderabad. Till then, uh, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, चैंपियंस बनिए। चैंपियंस के बिना कोई, uh, आप चैंपियंस हैं, ये बात याद रखिए। आपके लिए NALSAR क्या, आपके लिए वर्ल्ड का सबसे बेस्ट कॉलेज बना हुआ है, NALSAR उनमें से एक है। तो that is my part guys. तब तक के लिए चलता हूँ। होप सो वीडियो पसंद आया होगा, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिएगा कैसा लगा। Till then bye everyone, अगर आपको थोड़ा सा भी ऊपर नीचे लगता है देन अगले वीडियो में अपन और भी अच्छा करके लाएंगे, ठीक है। Till then bye guys, bye and let's crack it, bye everyone.